हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का Magnet Brains के इस प्लेटफॉर्म पर, जहां मिलता है आपको बिल्कुल ही free and quality education from kindergarten to class twelfth. मैं शुभम श्रीवास्तव स्वागत करता हूं आप सभी का class 12th biology NCERT exemplar की सीरीज में, जहां आज के इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं अपने chapter number 8 human health and disease से लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस। तो ये लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस ऐसे क्वेश्चंस होंगे जिनमें हमारे, जिनसे, जिनमें हमें आंसर्स लिखने का तरीका ऐसा होगा कि हमें बहुत ज्यादा लिखना पड़ेगा। यहाँ पर क्वेश्चंस की डिमांड ज्यादा होती है तो हमें लिखना भी ज्यादा होता है और हमें मार्क्स भी ज्यादा ज्यादा मिलते हैं। तो कौन-कौन से बेहतरीन सवाल हमसे पूछे जा सकते हैं human health and disease से इस लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस में, उनको एक-एक करके हम देखते हैं। लेकिन उससे पहले एक इंफॉर्मेशन आपके लिए, आपके लिए गुड न्यूज है। गुड न्यूज ये है कि Magnet Brains ने लॉन्च किया है अपने बुक्स को। ये बुक्स की क्वालिटी इतनी अच्छी है कि अगर आप इन बुक्स को देख करके अपने एग्जाम में बैठते हो तो ये निश्चित है कि आप अपने एग्जामिनेशन में बहुत ही ज्यादा अच्छा स्कोर करने वाले हो। हमारी पूरी Expert Teachers की टीम ने इस बुक को डिजाइन किया है। इस बुक में जितने भी क्वेश्चंस हैं, जितने भी कॉन्सेप्ट्स दिए गए हैं, वो सारे के सारे बहुत ज्यादा, अ, पढ़ने के बाद इसमें डाला गया है। तो सवाल ये उठता है कि इन बुक्स को हम ले कैसे सकते हैं। तो बुक्स लेने के लिए आपको जाना पड़ेगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां पर लिंक अवेलेबल है, उस लिंक को फॉलो करिए और आप ये बुक्स को, अ, अ, ले सकते हैं, ठीक है। और एक और इंफॉर्मेशन कि अभी बुक्स लिमिटेड है, लेकिन आने वाले समय में इस पर काम चल रहा है और आने वाले समय में सारे क्लासेस के लिए Magnet Brains के बुक्स जो हैं वो अवेलेबल होने वाले हैं। तो बने रहना है Magnet Brains के साथ। अब देखते हैं एक एक करके हम अपने क्वेश्चंस को कि हमसे कौन-कौन से बेहतरीन सवाल पूछे गए हैं। और पहला सवाल हमारी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। पहला सवाल हमसे कहता है कुछ ऐसा कि represent, represent schematically the life cycle of malarial parasite. बहुत ज्यादा बड़ा क्वेश्चन नहीं है, क्वेश्चन बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है। क्वेश्चन सीधा सीधा पूछ रहा है कि मलेरिया का जो लाइफ साइकिल होता है, मलेरियल पैरासाइट के लाइफ साइकिल के बारे में हमें डिस्कस करना है। इसके, इस मदद से अगर हम इस तरीके से अगर हम इसको डिस्कस करते हैं, हमारे लिए समझना भी आसान हो जाता है। हमें अगर याद है तो मलेरिया के पैरासाइट कौन से थे? प्लाज्मोडियम। हमारे पास तीन थे, एक प्लाज्मोडियम वाइवेक्स था, एक प्लाज्मोडियम मलेरिया था और तीसरा था प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम। ये फैल्सीपेरम जो था इन तीनों में वो सबसे ज्यादा खतरनाक, सबसे ज्यादा खतरनाक इसलिए क्योंकि ये बॉडी में जाता है और बॉडी में जाकर के इंफेक्शन जो ये कॉज करवाता है वो बहुत, वो जानलेवा भी होता है, ठीक है। इसका ट्रीटमेंट थोड़ा मुश्किल होता है कि एज कंपैरेटिवली ये वाइवेक्स के मुकाबले या फिर मलेरिया के मुकाबले ये ज्यादा इंफेक्शन क्रिएट करता है। एक इंफॉर्मेशन, एक रिकॉल करने वाली चीज है। हमने साथ-साथ देखा था कि ये अपना लाइफ साइकिल जो है ये दो होस्ट के बॉडी में कंप्लीट करता है। ये अपने लाइफ साइकिल को दो होस्ट के बॉडी में कंप्लीट करता है। एक हमने देखा था ह्यूमंस, एक हमने देखा था ह्यूमंस और दूसरा हमने देखा था मॉस्क्यूटो। अब मॉस्क्यूटो में भी कौन से मॉस्क्यूटो, तो इसमें फीमेल, फीमेल एनाफिलस, एनाफिलस मॉस्क्यूटो के अंदर ये इंफेक्शन क्रिएट करता है। तो ये हमें ये बता रहा है कि यहां पर दो, हमें यहां पर इस तरीके से लाइन दे रखा है। It means कि ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला जो हिस्सा है, ये हिस्सा मॉस्क्यूटो के बॉडी में होने वाला है और यहां से ये वाला जो हिस्सा है ये ह्यूमन बॉडी में चल रहा होता है। और यही जब ह्यूमन बॉडी में चलता है तो यही वो समय है जो हम कहते हैं कि इस ह्यूमन को मलेरिया हो रखा है, ठीक है। यहां पर क्या है कि एक फीमेल एनाफिलस मॉस्क्यूटो आती है और ये फीमेल एनाफिलस मॉस्क्यूटो जो है ये ह्यूमंस को बाइट करती है। अब जैसे ही ये फीमेल एनाफिलस मॉस्क्यूटो ने बाइट किया, अगर हम यहां पर कुछ इस तरीके से समझने की कोशिश करें, अगर यहां पर ह्यूमन के सेल, ये स्किन सरफेस को हम बनाते हैं, फॉर एग्जांपल ये हमारा हाथ है, उसका ये सरफेस है, ये स्किन का वो लेयर है। इसके स्किन के लेयर पे क्या है कि यहाँ पर एक बहुत ही ये क्या है, इस तरीके से हम मॉस्क्यूटो बना रहे हैं, ठीक है। ये मॉस्क्यूटो का डायग्राम है, इस तरीके से कुछ मॉस्क्यूटो ये आकर के इस पर बैठता है, ठीक है। ये क्या करता है, ये जैसे ही ये बाइट करता है, ये मॉस्क्यूटो ये बाइट करता है तो हमें देखता है कि हमारे बॉडी से ये क्या करता है, ये इस रास्ते ये ब्लड लेता है, ये इस रास्ते ये ब्लड लेता है। तो कहने का मतलब है कि ये ब्लड लेता है, उड़ गया, ये हमसे लेकर के गया है, हमें कुछ दे करके थोड़ी गया है। लेकिन साथ साथ क्या है कि अगर हम इस एरिया को अगर हम यहाँ बना करके देखें तो हमें समझ में आता है कि ये जैसे ही इस रास्ते ये ब्लड ले रहा है, लेकिन साथ साथ ये हमारे बॉडी में कुछ डिस्चार्ज कर रहा है, अपने सलाइवा को भी ये डिस्चार्ज कर दे रहा है, ठीक है। तो एज अ रिजल्ट क्या हो रहा है कि मॉस्क्यूटोज के भी कुछ चीजें हमारे बॉडी में इन कर जाती हैं। अब चूंकि ये वो बाहर से आया है तो हमारा बॉडी डिटेक्ट करेगा कि ये बाहर का है तो उसके खिलाफ एक्शन होगा। अब जब एक्शन होगा तो हमें देखने को मिलता है कि उस रीजन में हमें देखने को मिलता है कैसे रेड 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 सा हो जाता है। फॉर एग्जांपल अगर इस जगह पर मच्छर काटता है तो रेड सा, और यहाँ पे हल्का सा सूजन टाइप का दिखता है। क्यों? क्योंकि हमारा जो व्हाइट ब्लड सेल्स वगैरह हैं ये फिर देखते हैं, उसको डिटेक्ट करते हैं, फिर उसके खिलाफ लड़ाई शुरू की जाती है, तो वो वो रणभूमि बन जाता है वो, तो फिर उस तरीके का कंडीशन देखने को मिलता है। क्या वो उस मच्छर ने काटा तो कहता क्या है कि साथ साथ क्या हो रहा है कि स्पोरोजोइट्स जो है वो हमारे बॉडी में इन कर रहे हैं। Sporozoites are injected in human blood with the bite of female Anopheles mosquito. तो फीमेल एनाफिलस मॉस्क्यूटो के कारण ये जो है ये स्पोरोजोइट्स हमारे बॉडी में इन कर गए। किसके बॉडी में? तो ह्यूमंस के बॉडी में इन कर जाते हैं। अब ह्यूमंस के बॉडी में ये इन कर गए। अब ये क्या करेंगे, ये चाहेंगे कि अपना नंबर बढ़ाएं, अपनी जनसंख्या को बढ़ाएं, और इसके लिए ये क्या करेंगे, ये चाहेंगे रिप्रोडक्शन करना। और रिप्रोडक्शन कहां पर होगा? तो ये हमारी बॉडी में आ गए, बॉडी में जाने के बाद ये करते हैं, ये ब्लड में मिल जाते हैं, ब्लड में मिल गए। यहां से ये स्पोरोजोइट्स जो है यहाँ पर ब्लड वेसल्स मौजूद है, ये हमारे ब्लड में मिल गए। <clears throat> अब ब्लड में मिलने के बाद ये क्या पहुंचती है, कहाँ जाते हैं, तो ये लीवर के पास पहुंचते हैं। जो लीवर है लीवर के पास पहुंचते हैं और फिर वहां पे through liver, through blood and reproduce asexually, और एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन ये शो करते हैं। और asexual mode of reproduction show करने से इनकी संख्या जो है वो बढ़ते चली जाती है, ठीक है। ये रहा स्पोरोजोइट्स का काम। अब यहां से क्या होता है कि अगेन इसको ह्यूमन ब्लड कलेक्ट करता है। यहां से ब्लड ने क्या किया, इसे यहां तक पहुंचाया, ब्लड के मदद से यहां यहां पहुंच रहा है। फिर यहां पर क्या होता है कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, और ये फिर जो है ये हमारे ब्लड में मिल जाते हैं, और ये ब्लड में मिलने के बाद वापस से इनको भेजा जाता है नीचे। कहते हैं कि bursting of liver cells to release parasites into blood. अब क्या होता है, लीवर सेल्स जो हैं वो बर्स्ट करते हैं और पैरासाइट्स जो हैं वो ब्लड में हमारे मिल जाते हैं, ये हमारे ब्लड में मिल गए। अब क्या हो रहा है कि ये <clears throat> जो पैरासाइट है वो हमारे ब्लड में आ चुका है और स्पेशली ये रेड ब्लड सेल्स को अफेक्ट करता है। किसको ये अफेक्ट करता है, तो ब्लड में भी हमें यहां पर रेड ब्लड सेल्स की कहानी आरबीसीज लिखना है। तो parasite reproduces asexually in RBCs and causing cycle of fever. और इस समय क्या होता है, इंसान को फीवर आना शुरू होता है, फीवर का ये केस हो जाता है इस समय, और पता चलता है कि हाँ, तब हमें पता चलता है कि वो हमारे बॉडी, हमें क्या है, हमें मलेरिया हो रखा है। अब क्या है कि दौड़ो डॉक्टर के पास, ट्रीटमेंट में जाओ, डायग्नोसिस करवाओ, डॉक्टर के पास जाओ, डायग्नोसिस करवाओ, देन ट्रीटमेंट होगा, फिर आगे की चीजें को सही किया जा सकता है, ठीक है। फिर यहां पर क्या होता है, ह्यूमंस के बॉडी के अंदर ही कि मेल एंड फीमेल गैमेटोसाइट्स बनते हैं। यहाँ पे ह्यूमंस बॉडी के अंदर ही मेल एंड फीमेल गैमेटोसाइट्स बनते हैं हमारे रेड ब्लड सेल्स में, हमारे रेड ब्लड सेल्स में। वो रेड ब्लड सेल्स जो कैसे हैं, तो ये रेड ब्लड सेल्स जो बाई कनकेव हैं, बाई कनकेव हैं, क्योंकि अगर ये सिकल शेप के हो जाएंगे तो फिर मलेरिया का इन्फेक्शन यहाँ पे नहीं होगा, तो ऐसे बॉडी में मलेरिया का इन्फेक्शन नहीं हो पाता है। अब यहां पर ये गैमेट बन गया। अब क्या है कि वापस ये क्या करता है, अब ये गैमेटोसाइट्स बन करके यहां पर मौजूद हैं इस तरीके से। फॉर एग्जाम्पल कि ये फीमेल है और फीमेल गैमेटोसाइट है और ये मेल गैमेटोसाइट है। अब ये मॉस्किटो दोबारा आकर के बाइट करता है तो मेल एंड फीमेल गैमेटोसाइट जो है वो वापस से किस में, तो वापस से वो उस मॉस्किटो में इन करते हैं। तो वापस से मॉस्किटो के बॉडी का कहानी शुरू होता है। अब मॉस्किटो ने हमें बाइट किया और ये जो मेल एंड फीमेल गैमेटोसाइट थे इनको इसने वापस खींच लिया। अब वापस खींचता है तो क्या करता है कि female mosquito takes up the gametocytes with the blood meal. जब वो हमें बाइट करता है, जब वो अपना भोजन लेने आता है एज अ ब्लड, वो इसको लेता है और फिर क्या करता है कि fertilization and development takes place in the intestine of the mosquito. और ये मॉस्किटोज में क्या होता है, उसका फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन और उसका डेवलपमेंट स्टार्ट होता है। फिर कहता है कि mature sporozoites migrate from the intestine to the salivary gland. फिर वहां सलाइवरी ग्लैंड तक पहुंचता है of the mosquito and stone दी, और वो सलाइवरी ग्लैंड पहुंच करके वहां पर वो वेट कर रहा होता है, ठीक है। इस तरीके से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन यहाँ पे हो गया। और फिर इसके बाद फिर इसने क्या किया, फिर इसने किसी इंसान को काटा, और फिर जब इसने किसी इंसान को काटा ये साइकिल चलता गया, और यही साइकिल जो चलता जाता है चलता जाता है, this is the cycle of malaria. इसे हम लोग मलेरियल पैरासाइट का लाइफ साइकिल के नाम से जानते हैं। इसको आप चाहो तो नोट कर सकते हो, इसका आप चाहो तो स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम आगे चलते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन की तरफ कि उधर हमसे क्या पूछा गया है, ठीक है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर टू हमारे सामने आ चुका है। क्वेश्चन नंबर टू हमसे क्या कहता है, एक नजर हम डालते हैं तो क्वेश्चन नंबर टू हमसे कहता है कि compare the life style of people living in urban areas with those of rural areas and briefly describe how lifestyle affects their health. तो क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा भारी नहीं है कि हमें बहुत ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत है, हम इजीली इन सब चीजों को कॉमन अंडरस्टैंडिंग के मदद से हम इस चीज को आंसर कर सकते हैं। सिंपल सिंपल लाइफ स्टाइल की बात की जा रही है वैसे लोगों की जो अर्बन एरियाज में रहते हैं और रूरल एरियाज में रहते हैं। तो रूरल, रूरल एरियाज में रहने वाले और अर्बन एरियाज में रहने वालों के बारे में कुछ लिखा और फिर हम इसके बारे में डिस्कशन करेंगे कि कैसे इनका जो लाइफ स्टाइल है वो उनके हेल्थ को अफेक्ट करता है। ठीक है, अगर गांव में रहने वाले लोगों की बात करें तो यहाँ पर हेल्थ फैसिलिटीज कम है। हमारी गवर्नमेंट ने और मेडिकल साइंस के साथ साथ डेवलपमेंट के साथ साथ अब जो है वो मेडिकल फैसिलिटीज रूरल एरिया तक जा रही हैं, लेकिन स्टिल जब हम कंपेयर करते हैं तो हेल्थ के मामले में जब हमें दिखाना होता है, जब कोई सीरियस टॉपिक होता है, जब सीरियस डिजीजेस के ट्रीटमेंट में हमें जाना होता है, हम मूव करते हैं बड़े शहरों की तरफ जहां बड़े-बड़े हॉस्पिटल्स, मेडिकल फैसिलिटीज ज़्यादा अवेलेबल है, हम उधर जाना प्रेफर करते हैं। ये साबित करता है कि आज भी मेजोरिटी ऑफ द जगह पर जो है मेडिकल फैसिलिटीज जो है वो उस, उस लेवल की नहीं है जिस लेवल की होनी चाहिए। और यहीं पर अगर हम अर्बन एरियाज की बात करें तो हेल्थ फैसिलिटीज आर प्रेजेंट, यहाँ पर हेल्थ फैसिलिटीज मौजूद है। यहाँ पर पुअर सैनिटाइजेशन है, सैनिटेशन है, सैनिटेशन है और यहाँ पर इस वाले में बेटर सैनिटेशन है अर्बन एरियाज में। इस वाले में कहता है कि लिविंग कंडीशन काफ़ी पुअर है और यहाँ पर लिविंग स्टैंडर्ड जो है वो लोगों का हाई होता है अर्बन एरियाज में। लेकिन बहुत सारी चीज़ें हैं जो यहाँ नहीं लिखी, वो भी हम डिस्कस करेंगे। लिविंग स्टैंडर्ड की बात करें तो वो भले ही रूरल एरियाज के पुअर्स हैं, अर्बन एरियाज में रहने वालों के लिविंग स्टैंडर्ड्स हाई हैं, घर में साफ सफाई रखना पसंद करते हैं, साफ सुथरे कपड़े पहनते हैं, जो गांव में ये चीज़ कम होता है, लोग गंदे कपड़े भी पहनते हैं, जो कारण बनता है इनके, इनमें बहुत तरीके के इन्फेक्शंस का, बहुत तरीके के स्किन डिजीजेस का। अगर हम बात करें अर्बन एरियाज में रहने वालों की तो ये एक्चुअली मार्केट से जो सब्जी वगैरह खरीद के लाते हैं। अब हम कंपेयर कर रहे हैं चीज़ों को, देखिए कि गांव में रहने वाले जो हैं ये लोग जो होते हैं ये अगर सब्जी वगैरह भी खाते हैं तो ये बहुत ही प्योर सब्जी एक्चुअली खाते हैं जो इनके गांव में हो रहा होता है। अर्बन एरियाज में जो जहां पर डिमांड बहुत ज़्यादा है लेकिन प्रोडक्शन उतना नहीं है, तो इन that case यहाँ पर फर्टिलाइजर्स वगैरह का यूज़ करके अर्बन एरियाज में जो है वो सब्जी वगैरह का ट्रांसपोर्ट किया जाता है। तो जो ये सब्जी वगैरह खरीदते हैं और जो सब्जी ये खाते हैं, अगर हम कंपेयर करें तो इनके के, इस केस में दिस इज मच बेटर।
इनकी बात करें तो साफ सफाई ज़्यादा है, बेटर ट्रीटमेंट इनको मिल सकता है। Unavailability of water, electricity etcetera. Electricity हम मान सकते हैं, वाटर जो है, जो यहाँ पर अगर हम अर्बन एरियाज की बात करें तो हमारा, हमारे यहाँ म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन वगैरह होता है, वाटर की सप्लाई जो करवाई जाती है टाइम पर होता है, जितना चाहिए उतना मिलता है। गांव में भी वाटर वगैरह है, यहाँ पर ये ना लिखे तो भी चलेगा। इलेक्ट्रिसिटी एक फैक्टर है जिसको हम लिख सकते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी जो है इसका होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि, अ, ज़रूरी है। इलेक्ट्रिसिटी की मदद से आज के समय में गाँव में खेती भी की जाती है, इलेक्ट्रिसिटी का बहुत बड़ा रोल होता है, तो उसकी कमी होना, और यहाँ पर ये सारी चीज़ें अवेलेबल है। ये कुछ हो गया डिस्कशन अबाउट लाइफ साइकिल। अब बात करते हैं इससे रिलेटेड इसके हेल्थ की। तो अगर हम हेल्थ के बारे में बात करें तो चूंकि ये जो भोजन कर रहे हैं, ये जो, अ, ये जो सब्जी वगैरह खा रहे हैं, अगर हम कहें तो they are, uh, produced with the help of fertilizers, ये प्योर खाते हैं, ठीक है। तो एक पॉइंट अगर हम इधर देना चाहें तो एक पॉइंट इधर हम जीरो देना चाहेंगे, ठीक है। फिर अगर हम चलते हैं हाइजीन वगैरह मेंटेन करने की बात है, तो ये लोग जो है वो हाइजीन वगैरह ज़्यादा मेंटेन करते हैं, तो हम कह सकते हैं कि माइक्रोबियल इन्फेक्शन इनको ना होगा, और इस केस में माइक्रोबियल इन्फेक्शन होने के चांसेस हैं। और अगर हम डिस्कशन करें तो हम कहते हैं कि जब किसी को डिजीज हो जाता है तो उस केस में हमें देखने को मिलता है कि due to lack of medical facilities urban, अ, ये रूरल एरियाज वालों को वो सुविधाएं नहीं मिल पाती, लेकिन अर्बन एरियाज वाले वो सुविधा ले लेते हैं जो ये नहीं ले पाते, ठीक है। इसके बाद और हम क्या डिस्कशन कर सकते हैं, इसके बाद हम डिस्कशन कर सकते हैं अवेयरनेस के बारे में। क्योंकि रूरल एरियाज और अर्बन एरियाज के बारे में बोले तो अब ऐसा है कि ये लोग भी हर चीज़ में, अब क्या है कि अब पूरा का पूरा हमारा देश डेवलप कर रहा है, तो हर चीज़ों हर जगह पर जो है वो डेवलपमेंट का काम चल रहा है। लेकिन फिलहाल अगर हम इस केस में बात करें तो इस केस में क्या है कि lack of knowledge, lack of awareness के कारण भी बहुत तरीके के डिजीज, फॉर एग्जांपल एसटीडीज जो है यहाँ पर होने के चांसेस ज़्यादा हैं। एसटीडीज हो सकते हैं ड्यू टू, ड्यू टू की lack of awareness, use of condoms, उन सब की चीज़ों का यूज़ यहाँ पर लेस होता है, कम यूज़ के कारण यहाँ पर ये एसटीडीज के फैलने का खतरा ज़्यादा है। अर्बन एरियाज में जहाँ पर अवेयरनेस ज़्यादा है, लोग जानते हैं, वहाँ पर इस तरीके से बचा जा सकता है। तो ये, अ, इस तरीके से ये इसके हेल्थ को अफेक्ट कर सकता है। वो बहुत ही कॉमन सा डिस्कशन था हमारे बीच, ये क्वेश्चन का लेवल बहुत ही आसान, बहुत ही कॉमन था, समझ में आ रहा होगा आपको, तो इसको भी आप नोट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ की उधर हमें क्या देखना है, ठीक है। बढ़े क्वेश्चन नंबर थ्री के पास हम आ चुके हैं और तीसरा सवाल हमसे कहता है कुछ ऐसा, क्या कहता है एक नजर डालेंगे तो तीसरा सवाल हमसे कहता है कुछ ऐसा कि why do some adolescents start taking drugs. तो कुछ में एडोलसेंस में हमें देखने को मिलता है कि वो ड्रग्स लेना शुरू कर देते हैं।
How can this be avoided, और लेते हैं तो क्यों लेते हैं? अब देखो, जब बच्चे इस समय में होते हैं, अपने लाइफ के इस पीरियड में चल रहे होते हैं, तो इस क्या है कि <clears throat> कहा जाता है कि ये आपके लाइफ का वो समय होता है जो समय अगर आपने, अगर इस समय को आपने अच्छे तरीके से यूटिलाइज कर लिया, अगर आपने अभी अपने आप को थोड़ा तकलीफ में डाल करके अपने मन की ना सुन के, कहने का मतलब है कि मन की तो सुनना चाहिए, कहने का मतलब है कि अगर जो भी हमारे लाइफ में हमें करना है, जो भी हमारा एम है, जो भी हमारा गोल है, अगर हम उसके तरफ काम करते हैं, अगर हम उस डायरेक्शन में काम करते हैं, तो ऐसा होता है, उस डायरेक्शन में काम करने से ऐसा होता है कि हम अपने लाइफ में, अपने कैरियर में बहुत अच्छा कर सकते हैं। ये वो लाइफ का समय है जिस वक्त पढ़ाई का प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है, हम स्कूल्स में होते हैं, हमारे पास बहुत सारे सिलेबस होते हैं, बहुत सारे सब्जेक्ट्स होते हैं, साथ-साथ हमारे दोस्त होते हैं, हमें उन्हें भी देखना है, मम्मी पापा की डांट भी होती है, मम्मी पापा का प्यार भी होता है, etcetera etcetera, n number of things होता है हमारे लाइफ में। तो इस केस में क्या है, इस केस की बात करें तो कहता है कि adolescents starts taking drugs because it affects both physiologically and psychologically on our system. There are some reasons for the addiction. अब देखिए होता क्या है कि इस तरीके की बहुत चीजें, बहुत सारे गुड थिंग्स भी हैं, बैड थिंग्स भी हैं। यहां पर क्या होता है कि बहुत सारे बच्चे अपने गुड एंड बैड दोनों में एक बैलेंस बनाते हैं और लाइफ को बहुत अच्छे से जीते हैं। लेकिन इसी में बहुत सारे ऐसे भी होते हैं जो कि बैड थिंग्स के कारण, जो कि अगर कोई मुश्किल उनके ऊपर आ गई तो वो रास्ता भटक जाते हैं। रास्ता भटक जाते हैं, क्या रहे उनके ऊपर पीयर प्रेशर है, फीलिंग ऑफ बेटरमेंट अच्छा उन्हें लगता है, एक्सपेरिमेंट उन्हें करना है, वो डिप्रेशन में चले गए, कहते हैं कि हमें डिप्रेशन में चले गए, हमें सिगरेट पीना है, पीयर प्रेशर बहुत प्रेशर है यार, पढ़ाई का बहुत ज़्यादा प्रेशर है। आ, मेरे दोस्त ने कहा कि, आ, दोस्त ने कहा कि बहुत अच्छा बेटर फील होता है, मेरा दोस्त एक लेता है, उसने कहा कि एक बार ट्राई करके देखो बेटर फील होता है। हमने दोस्त की बात मान ली, हमने एक एक्सपेरिमेंट कर लिया। तो ये कुछ कारण हैं जिसके कारण बच्चों में एडिक्शंस हो सकते हैं, बच्चों में एडिक्शंस हो सकते हैं कुछ ड्रग्स को, ड्रग्स एडिक्शन जिसे हम लोग कहते हैं। अब ये ड्रग एडिक्शन हो गया, इसके कारण क्या है कि उन्हें ये उनके फिजिकल, फिजियोलॉजिकली और साइकोलॉजिकली ये दोनों तरीके से उन बच्चों पे असर डालते हैं, दोनों तरीके से असर डालते हैं, उनके मेंटल हेल्थ को खराब किया, खराब कर रहे होते हैं। उनका नर्वस सिस्टम जब इस चीज़ को एक्सेप्ट करता है, बिल्कुल ही शांत रिलैक्स माहौल होता है, उन्हें अच्छा लगता है, तो वो फिर से करना चाहते हैं। और ये करते करते एक समय आता है कि वो एडिक्ट हो जाते हैं इस चीज़ के। फिर कह रहा है कि अब ये एडिक्ट तो हो गए हैं, तो अब क्या है कि how can this be avoided, अब इसको अवॉइड कैसे करवाया जाए। तो अवॉइड, अवॉइड कैसे करवा सकते थे, this can be avoided by counselling, counselling sessions करवाए जा सकते हैं। उन्हें कहा जा सकता है कि say no to any person forcing drugs on you. अगर कोई आपका दोस्त है, he is just offering you कि एक बार ट्राई करो, एक बार ट्राई करो, आपको नहीं कहना है, you have to say no, नहीं, नहीं चाहिए, नहीं करना है।
And also don't taking too much of pressure from anyone for anything, और किसी तरीके का प्रेशर नहीं रखना है। तो कहने का मतलब है कि आप, आप जो ये, आपका ये जो लाइफ का जो ये पीरियड चल रहा है ये बहुत ही खूबसूरत पल है, इसको एंजॉय करना है। जो भी चीज़ें आपको लाइफ में देखने को मिल रही हैं जस्ट एंजॉय दिस, उसको एंजॉय करो, क्योंकि ये लाइफ में ये पल दोबारा आपके पास लौट के आने वाला नहीं है। अगर आपको इस तरीके का प्रेशर हो रहा है तो इस प्रेशर को एंजॉय करो। अगर आपने इस प्रेशर को हैंडल कर लिया तो आप लाइफ में बहुत आगे जाओगे, बहुत अच्छा कर सकते हो। सो, कहने का मतलब है कि उस प्रेशर से लड़ने का रास्ता ये नहीं है कि हम ड्रग्स की तरफ चले जाएं। उस प्रेशर से लड़ने का रास्ता ये है कि जो भी मुश्किल आई है हम उस मुश्किल से लड़ेंगे, हम उसको बिल्कुल ही अच्छे तरीके से हैंडल करेंगे। और अगर हम प्रेशर को हैंडल कर लेंगे तो फिर अगली बार जो इससे भी ऊपर लेवल का प्रेशर आएगा हम उसको भी हैंडल करेंगे। क्योंकि आने वाले समय में जब आप कॉलेज में जाओगे, फिर कॉलेज के बाद जब आपकी लाइफ और आगे बढ़ेगी तो समय के साथ ये बढ़ता जाएगा। तो आप कैसे उस सब चीज़ों का हैंडल करोगे जब अभी से आप उसमें एक परफेक्ट बैलेंस बना करके चलोगे। तो से नो टू ड्रग्स, इस तरीके से हम इस क्वेश्चन का आंसर करते हैं। मतलब लॉन्ग आंसर में भी हमें दिख रहा है कि एक general general discussion type of question है, ठीक है। नोट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। आगे चलते हैं, ठीक है, आगे चलते हैं। फिर हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर फोर में हमसे कहता है कुछ ऐसा कि इन योर लोकेलिटी, आपके लोकेलिटी में है, आपके लोकेलिटी की बात है, in your locality if a person is addicted to alcohol, वापस से हम वही इसी एडिक्शन पे कहानी आकर रखी है कि एक पर्सन है वो जो अल्कोहल एडिक्टेड है, जिसको मतलब अल्कोहल चाहिए ही चाहिए, वो उसके बिना नहीं रह सकता है। What kind of behavioural changes do you observe in that person, तो उस तरीके के लोगों में आपको किस तरीके का बिहेवियरल चेंज देखने को मिलता है। Suggest measures to overcome the problem, और आपको ये भी बताना है कि उन प्रॉब्लम से हम कैसे निकल करके आ सकते हैं। अब देखिए कि जो अल्कोहल लेने वाले बंदे होते हैं जो उसे ऑलरेडी एडिक्ट हो चुके हैं, जब तक वो नहीं लेते तब तक वो नॉर्मल फील नहीं करते। एक नॉर्मल बॉडी है, जब प्रेशर में था उसने इन सब चीज़ों को स्टार्ट किया, उससे उसको प्लेजर मिला, रिलैक्स हुआ, वो बहुत अच्छा लगा। लेकिन एक समय ऐसा आया, एक समय ऐसा आता है कि इस अल्कोहल के को जो यूज़ करते करते एडिक्शन हो गया। एडिक्शन हुआ तो वैसा हुआ कि जब तक वो बंदा अल्कोहल नहीं ले लेता है तब तक वो नॉर्मल फील नहीं करता है। तो अब उसका बॉडी में आ जाते हैं कुछ तरीके के चेंजेस। वो चेंजेस कैसा है कि if a person is addicted an individual would develop a selfish attitude and may deprive his family for the needs to fulfil fulfil their own. तो कहने का मतलब है कि जो अल्कोहल का यूज़ कर रहा है, फॉर एग्जाम्पल इसके अल्कोहल के यूज़ से क्या होता है कि अल्कोहल का यूज़ करके आया, अल्कोहल वो ले करके आ रहा है तो उसके एटीट्यूड में चेंज आएगा, वो वो कुछ उसको मिले ना मिले वो ये ज़रूर चाहेगा कि उसको ये अल्कोहल मिल जाए, तो सेल्फ सेल्फिशनेस उसमें आएगा। वो हो सकता है कि अपने फैमिली में किसी तरीके की कमी उसको मंजूर है, लेकिन उसको अल्कोहल चाहिए तो उसके तरफ जाएगा।
तो अपने फैमिली से भी ज़्यादा प्रायोरिटी वो अपने अल्कोहल को दे रहा है। तो इस तरीके का एडिक्शन होने हमें देखने को मिलता है। Reduced attention to personal and professional life, जब इसका ध्यान पूरी तरीके से इस पे है तो क्या कहता है, personal as well as professional life में भी डिस्टर्बेंस हमें देखने को मिलता है ऐसे लोगों में जो एडिक्टेड हैं। फिर जब withdrawal symptoms are seen when alcohol intake is stop, तो विड्रॉल सिम्टम्स बिल्कुल दिखेगा एडिक्टेड पर्सन में। विड्रॉल सिम्टम्स क्या होता है कि अगर किसी को, अगर एडिक्टेड पर्सन को, अगर आप अल्कोहल एडिक्टेड पर्सन है, अगर उसको अल्कोहल लेने से मना कर दोगे तो वो नॉर्मल फील नहीं करेगा, वो चाहेगा कि हम उस अल्कोहल को यूज़ कर लें। तो इस केस में वो बिल्कुल बेचैन फील करेगा, इस केस में वो इरिटेटेड फील करेगा, इस केस में उसकी तबीयत भी बिगड़ सकती है। तो ऐसा केस भी हो सकता है। This type of symptoms are known as withdrawal symptoms. तो विड्रॉल सिम्टम्स हमें देखने को मिलेगा अगर उसे वो चीज़ ना दिया जाए। Repetitive unsuccessful attempts to stop alcohol intake. एक ये देखो बहुत बड़ा पॉइंट लिखता है कि repeated unsuccessful attempts to stop alcohol intake. ऐसा बार बार कहा गया कि अल्कोहल यूज़ करना छोड़ दिया जाएगा, छोड़ देंगे, छोड़ देंगे, छोड़ देंगे, हर बार कहा गया लेकिन नहीं छोड़ा जाता। ये भी चीज़ देखने को मिलता है। सो, ये रहा इसके पॉइंट, इसको आप लिख सकते हो, नोट कर सकते हो। फिर हम आगे चलते हैं, आगे इसके बारे में थोड़ा सा और डिस्कशन करते हैं। That is की कुछ तो मेजर्स होगा इसे ओवरकम करने का, ठीक है। तो कैसे इस चीज़ को कर सकते हैं? इनकी काउंसलिंग करवाई जा सकती है, काउंसलिंग करके इस चीज़ को कंट्रोल में किया जा सकता है। Spend time with family and friends, तो इन सब जगहों पर ना जा करके वो जो समय है आपका, आप उसको अपने फैमिली के साथ अगर कोई बिताता है, अपने दोस्तों के साथ बिताता है, दोस्त कहने का मतलब गुड फ्रेंड्स, तो उस केस में क्या है कि इन सब चीज़ों से बचा जा सकता है, दूर हुआ जा सकता है। फिर कहता है कि make sure that alcohol is limited below the recommended guideline. Make sure that alcohol is limited, limited alcohol लेना है, और जो लिमिटेड गाइडलाइन है, जैसे कि लिमिटेड गाइडलाइन की कितना परसेंट अल्कोहल का कंजप्शन होना चाहिए, वो चीज़ें यहाँ पर देखना है। Don't try to pressure pressure yourself, try to do medication all day. यहाँ पर क्या है, मेडिकेशन का सहारा लेना चाहिए। मेडिकेशन के सहारा लेने से भी, मेडिसिन्स के यूज से भी इससे छुटकारा पाया जा सकता है। गाने सुनने का सजेशन दिया जा सकता है, इंगेज सम कुछ दूसरे एक्टिविटीज़ में दूसरे एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होने का सजेशन दिया जा सकता है जिससे उसको रिलैक्स फील हो। तो ये सारी चीज़ें हैं जिससे कि जो अल्कोहल का यूज़ है उसको जो है वो कंट्रोल किया जा सकता है। तो इसको भी आप नोट कर लो, इसका भी स्क्रीनशॉट निकालो, फिर हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि उधर हमें क्या देखना है। तो आगे बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल हमारा क्या कहता है, एक नजर डालेंगे उसके तरफ। अगला सवाल है हमारे पास क्वेश्चन नंबर फाइव, और क्वेश्चन नंबर फाइव हमसे कहता क्या है, तो क्वेश्चन नंबर फाइव हमसे कहता है कि what are the methods of cancer detection. अब कहने का मतलब है कि ये थोड़ा क्वेश्चन जो है वो पिछले कुछ क्वेश्चंस के मुकाबले थोड़ा ज्यादा टेक्निकल हो चुका है। तो कह रहा है कि कुछ जिसको कैंसर हो रखा है, शक है, उसको तकलीफ है बॉडी में, वो गया डॉक्टर के पास, डॉक्टर ने देखा कंडीशन, डॉक्टर ने देखा सिम्टम्स, डॉक्टर ने किया चेकअप, डॉक्टर को शक होता है कि हो सकता है इस बंदे को कैंसर हो। तो फॉर that doctor क्या करता है, आपको डायग्नोज करने के लिए आपको डायग्नोज करता है।
तो वही पूछ रहा है, कुछ तो मेथड यूज किया जाता है जिससे ये कंफर्म किया जाता है कि इस बंदे को कैंसर है। तो वही हमसे पूछ रहा है कि ऐसे कौन से मेथड्स हैं जिससे हम कैंसर को डिटेक्ट कर सकते हैं। Describe the common approaches for the treatment of cancer. तो दो चीजें हैं, ये क्वेश्चन दो चीजें हमसे पूछ रहा है। एक तो हमसे वो मेथड्स पूछ रहा है जिस मेथड्स का यूज करके हम कैंसर को डिटेक्ट कर सकते हैं, और दूसरा सवाल हमसे पूछ रहा है इसी में कि जो ट्रीटमेंट है कैंसर का, वो ट्रीटमेंट हम कैसे करते हैं। ठीक है, तो ये ऐसे ऐसे क्वेश्चंस हैं, ये ऐसे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो अंदर से मोटिवेट करते हैं कि आज हमें कैंसर के बारे में पढ़ना है। कैंसर कैसे होता है हमने ये देखा, कैंसर क्या होता है हमने देखा, हम देख रहे हैं कि भाई कैंसर का, कैंसर अगर किसी, किसी को है तो हम कैसे उसको डायग्नोज करते हैं, कैंसर का ट्रीटमेंट कैसे होता है। तो ये छोटे-छोटे हम जो neet की तैयारी कर रहे हैं, जो डॉक्टर बनने का सपना हमने देखा है, उसकी तरफ ये छोटा-छोटा कदम है। तो इन सबको बहुत ही पॉजिटिव लेना है, बहुत ही एंजॉय करके इन सारे टॉपिक्स को पढ़ना है हमें। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन है हमारे पास that is cancer detection का। तो सबसे पहले तो यहाँ पर सवाल आ गया हमारे पास कि भाई व्हाट इज कैंसर। हमारे पास एक सवाल आ गया that is what is cancer. Cancer की बात करें तो हमने देखा था, हमने देखा था कि अगर इस कैंसर को इस तरीके से हटाओ, यहां पर देखा था कि जो सेल है, ये सेल का जब बहुत बड़ा मास हो बन जाता है, मास कब बनता है? जब ये सेल अपने कॉन्टैक्ट इनहिबिशन को लूज कर देता है। कॉन्टैक्ट इनहिबिशन को जैसे ही सेल ने लूज किया, इसमें क्या है, अनकंट्रोल्ड सेल डिवीजन देखने को मिला। जब अनकंट्रोल्ड सेल डिवीजन देखने को मिला तो जगह हमारे पास कम है, लेकिन सेल डिवीजन बहुत ज्यादा हो गया, तो यहां पर एक मास बन गया। इसी मास को हमने क्या कहा, इसी मास को हमने ट्यूमर का नाम दिया। इसी मास को हमने ट्यूमर का नाम दिया। ट्यूमर दो तरीके के, एक हमारे पास है बेनाइन ट्यूमर और एक तरफ है हमारे पास मैलिग्नेंट ट्यूमर। एक तरफ है हमारे पास मैलिग्नेंट ट्यूमर, ठीक है। और यही मैलिग्नेंट ट्यूमर जो है ये कैंसरस ट्यूमर होता है जो जाकर के कैंसर कॉज करता है, ठीक है। कैंसर हो गया, अब कैंसर को कैसे पता करेंगे? वही चीज यहां लिखता है कि म्यूटेशन इन द जीन्स में lead to the uncontrollable rapid division of the cells forming a mass और tumour, this mass is known as cancer. तो ये जो मास है, ये जो ट्यूमर है, मैलिग्नेंट टाइप ऑफ ट्यूमर जो है वो कैंसरस होता है, तो वो कैंसर हो गया, वो कैंसर सेल हो गया। अब कैसे हम पता लगाएंगे कि भाई इसको कैंसर है कि नहीं? तो हमारे पास बहुत सारे टेक्निक्स हैं जिसके मदद से हम लगा सकते हैं। समय के साथ जैसे जैसे साइंस डेवलप हो रहा है, हमारे पास जो number of number of methods of detection है वो बढ़ते जा रहे हैं। एक तरीका है बोन मैरो बायोप्सी। तो बायोप्सी जो है, बायोप्सी कर करके हम किसी का भी कैंसर का डिटेक्शन कर सकते हैं।
फिर कहता है कि इंडोस्कोपिक असेसमेंट के थ्रू हम पता लगा सकते हैं, हम सीटी स्कैन के थ्रू पता लगा सकते हैं, कंप्यूटर टोमोग्राफी जिसे हम कहते हैं। हम लोग मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज का यूज करके हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, पता लगा सकते हैं कैंसर के बारे में। हम लोग एमआरआई का यूज कर सकते हैं, हम लोग सोनोग्राफी that is ultrasound का भी हम लोग यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो ये कुछ मेथड्स हैं जिसका यूज करके हम लोग डिटेक्ट कर सकते हैं कि कैंसर कैसे, आ, कैंसर जो है वो आ, कैसे होता है। अब एक एक चीज़ को अगर हम यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे तो फिर हायर क्लासेस में हम क्या करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली ये कुछ हमारे पास मेथड्स हैं जिसका हम यूज़ करते हैं और यूज़ करके फिर क्या करते हैं कि हम कैंसर के डिटेक्ट, कैंसर डिटेक्ट करते हैं कि either this person is suffering from cancer और नॉट। तो ये हमारे पास कुछ चीज़ें होती हैं, समझ में आ रही है। इसको आप नोट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम आगे चलते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि कौन से अप्रोचेज हैं इसके ट्रीटमेंट के, ठीक है। तो किस तरीके से हम इसको ट्रीट कर सकते हैं, ट्रीटमेंट हम इसका कैसे कर सकते हैं, हम एक नज़र उसके ऊपर डालेंगे। तो कैंसर के ट्रीटमेंट की बात आती है तो हम जैसे कि जान रहे हैं कि यहाँ पर एक मास ऑफ सेल बन गया है, यहाँ पर ये मास ऑफ सेल बन गया है, ये कैंसर है। तो हमें ज़रूरत है कि इस कैंसर को कैसे बॉडी से बाहर निकालें। तो इस कैंसर को हम चाहते हैं सर्जरी करके इसको हम बाहर निकालते हैं। तो सर्जिकल मेथड से हम इसे कट करते हैं और कट करके इसे बॉडी से बाहर फेंकते हैं। That is कि सबसे पहले तो हम सर्जरी करेंगे, सर्जरी करेंगे। ये ट्यूमर का ये जो मास बना हुआ है, मास ऑफ the cell जो ट्यूमर है, ये जो कैंसर सेल है, इससे हम लोग निकाल करके बॉडी से बाहर फेंकेंगे। इसके बाद हम यूज करेंगे रेडिएशन थेरेपी। रेडिएशन थेरेपी से क्या होगा कि ये जो, ये जो केस है यहाँ पे, ये जो केस है हमारा, इसमें हो सकता है कि आफ्टर सर्जरी भी यहाँ पर एक आध सेल बच जाए, कोई उसका छोटा सा कैंसर, कैंसर या कोई बहुत ही, बहुत ही ज़्यादा छोटा चीज़ बच गया। आप क्या करेंगे, लेकिन उसको भी किल कर देंगे, उसको भी किल कर देंगे with the help of radiation therapy. Immunotherapy भी यूज करेंगे, कीमोथेरेपी भी यूज होता है। कीमोथेरेपी आपको पता है क्या होता है? कीमोथेरेपी का नाम सुना होगा आपने। कीमोथेरेपी एक ऐसा प्रोसेस है, इस प्रोसेस में क्या होता है कि हम फास्ट ग्रोइंग सेल्स को रोकते हैं। इस प्रोसेस में हम क्या करते हैं, तो इसमें जो फास्ट ग्रोइंग सेल्स होते हैं इनको क्या है, इनको स्टॉप किया जाता है। फास्ट ग्रोइंग सेल्स को हम लोग स्टॉप करते हैं, ठीक है, रोकते हैं। और फास्ट ग्रोइंग सेल्स को रोकने का ये प्रिंसिपल दिमाग में कहां से आया, तो मुद्दा ये है कि ये जो कैंसर के सेल है ये भी फास्ट ग्रोइंग सेल्स होते हैं, बहुत जल्दी जल्दी डिवाइड करते हैं, बहुत जल्दी जल्दी आगे बढ़ते हैं। तो केमोथेरेपी के मदद से हम क्या करते हैं, कुछ ड्रग्स, कुछ ड्रग्स को हम लोग इन पेशेंट्स के बॉडी में हम लोग इंजेक्शन के थ्रू हम लोग भेजते हैं। मतलब ऐसे इंजेक्शन, सीधा इंजेक्शन नहीं दे देना है, वो जैसे कि पानी ग्लूकोज चढ़ता है ना, उस तरीके से जाता है ये।
तो इस केस में क्या होता है कि जितने ही फास्ट ग्रोइंग सेल्स है उनका उन, वो रुक जाते हैं। सर कैंसर सेल तो यहाँ पर डिवाइड करने से रुकते ही हैं, साथ साथ हमारे बॉडी में बहुत सारे अदर सेल्स हैं, जैसे कि ये नेल्स हैं, ये फास्ट ग्रोइंग सेल्स होते हैं। देखते हो कि आपको आपको हर हफ्ते अपने नेल्स की कटिंग करनी पड़ती है, जस्ट because कि ये बहुत जल्दी जल्दी बड़े हो जाते हैं। आपको time to time hair cut लेना होता है, जस्ट because कि ये टाइम बहुत ही जल्दी जल्दी बढ़ते हैं। अगर मेल्स में बात करें जो फेशियल हेयर होते हैं ये भी बहुत जल्दी जल्दी बढ़ते हैं, फास्ट ग्रोइंग सेल्स हैं। इसके बाद जो हमारे बॉडी में हमारा रेड ब्लड सेल्स है ये भी बहुत जल्दी जल्दी डिवाइड करता है, तो ये भी बहुत ही फास्ट ग्रोइंग सेल्स हैं। तो जब कीमोथेरेपी का यूज किया जाता है कैंसर के ट्रीटमेंट में, तो इस वक्त जो फास्ट ग्रोइंग सेल्स हैं ये सारे के सारे सब पे असर पड़ता है। तो इसके लिए कैंसर वाले सेल तो स्टॉप होते ही हैं, साथ साथ नेल्स का झड़ना, हमारे हेयर्स का लॉस होना, लॉस ऑफ हेयर्स, साथ साथ खून की कमी जिसे हम लोग एनीमिया कहते हैं, एनीमिया कहते हैं, ये सारे रीजंस भी, ये सारे भी हमें साइड इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं इस कीमोथेरेपी के। तो मतलब ये सारी कुछ चीजें हैं जिनके मदद से हम कैंसर को ट्रीट कर सकते हैं। कहता है कि immunotherapy common approaches for the treatment of cancer. In radiotherapy the cancer cells are radiated, several chemotherapeutic drugs are used to kill cancerous cell. तो ये रहा इसके बारे में कैंसर को हम किस तरीके से ट्रीट कर सकते हैं। इसको भी आप नोट कर सकते हो, इसको भी आप चाहो तो स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि उधर हमसे क्या पूछा जा रहा है, ठीक है, उधर हमसे क्या पूछा जा रहा है। इसके बाद है हमारे पास हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। अगला सवाल हमारे सामने आ चुका है और क्वेश्चन नंबर सिक्स हमसे कहता है कुछ ऐसा, कहता है कि ड्रग्स लाइक एलएसडी, कुछ ड्रग्स के नाम दे रखे हैं जैसे एलएसडी हो गया, बार्बिट्यूरेट्स हो गया, एम्फेटामाइंस हो गया, ये सारी कुछ ड्रग्स हैं, are used as medicine to help patient with mental illness. तो मेंटल इलनेस से आ, सफर करने वाले पेशेंट्स को इन सारे ड्रग्स के मदद से हम ट्रीट करते हैं, मतलब एज अ मेडिसिन हम इसका यूज कर रहे हैं। However excessive excessive doses and abusive uses are harmful. लेकिन यहां पर यह भी कहा जाता है कि इसका जो एक्सेस यूज है वो हार्मफुल होता है, हार्मफुल ये होता है। तो वही कह रहा है enumerate the major adverse effect of such drugs in humans. तो वही हमसे पूछ रहा है कि ऐसे जो इसका जो एडवर्स इफेक्ट है इंसानों के ऊपर, उसके बारे में हमें डिस्कशन करना है, ठीक है। इन जनरल बात करें तो चूंकि ये मेडिसिन के रूप में यूज किए जा रहे हैं ये ड्रग्स, तो ऐसा क्या होगा कि ये हमें हमारे लिए अच्छे हैं, लेकिन जब हम इसका एक्सेसिव यूज कर रहे हैं तो ये हार्मफुल हो जाते हैं। कह रहे हैं कि drugs are chemical substances that have the physiological psychological and physiological effect on your on your on your system, but overdose में lead to the following adverse effect. तो देखो एक्चुअली क्या होता है ना, ड्रग्स की बात करें तो अभी हम जानते हैं क्या ना कि ड्रग्स हम समझ रहे हैं, बट आप जब सीनियर क्लास, जब आप कॉलेज वगैरह में जाओगे, मेडिकल साइंस में जाओगे, तो वहाँ पर जो मेडिसिन्स होती हैं एक्चुअली हम उन्हें ड्रग्स के नाम से ही जानते हैं, वहाँ पर ड्रग्स टर्म ही यूज़ किया जाता है। जैसे कि पैरासीटामॉल एक ड्रग है जो हम फीवर के लिए यूज़ करते हैं, मार्केट्स में बहुत सारे मेडिसिन अवेलेबल हैं। कंपोजिशन क्या है उसमें, तो उसमें पैरासीटामॉल है। एंटीबायोटिक हो गया जैसे एजिथ्रोमाइसिन हो गया। तो what is azithromycin? Azithromycin की बात करें तो एजिथ्रोमाइसिन एक <coughs> एंटीबायोटिक है, तो एजिथ्रोमाइसिन एक ड्रग हो गया, सिफिक्सिमीन क्या हो गया, वो एक ड्रग हो गया। तो इस तरीके से बहुत सारे ड्रग्स हैं हमारे पास। तो ये क्या होते हैं, ये एक ऐसे सब्सटेंस, एक ऐसे केमिकल सब्सटेंस है जो आपको साइकोलॉजिकली और आपको फिजियोलॉजिकली आपके सिस्टम पर इफेक्ट करते हैं, और ये इस तरीके से बनाए जाते हैं ताकि आपको ये रिलैक्स रिलैक्सेशन दे सकें। लेकिन जब इसका ओवरडोज लिया जाता है तो ये कुछ एडवर्स इफेक्ट कॉज करता है। वो क्या होता है, तो it is overdose, it causes anxiety and shakiness. Anxiety and shakiness ये कॉज करता है। वोमिटिंग, नोजिया, इस तरीके की चीजें आपको हो सकती हैं। A person will show less interest in personal and professional life. तो पर्सनल एंड प्रोफेशनल लाइफ में उसको इंटरेस्ट कम होने लगेगा, क्योंकि ये इस, इसमें रहेगा तो इसके कारण इसके इसका जो नर्वस सिस्टम जो अफेक्ट होगा, जो इस पर मेंटल जो इसके ऊपर जो मेंटल प्रेशर था वो सारी चीज़ें कम हो जाएंगी, तो ये रिलैक्स फील करेगा, तो ये पर्सनल एंड प्रोफेशनल लाइफ में ये जो है वो इंटरेस्ट लेना कम कर देगा। Social adjustment problems are seen, तो क्या होगा, सोशल एडजस्टमेंट प्रॉब्लम्स जो है वो देखने को मिल सकता है, रेकलेस बिहेवियर देखने को मिल सकता है आपको, वायलेंस हो जाएगा आपको देखने को मिलेगा, लड़ाई झगड़ा चल रहा है, general lack of interest is seen, तो मतलब इंटरेस्ट वगैरह खो जाएगा, वो अपने आप में ही बिजी रहने लगेगा। मतलब इस तरीके की चीज़ें देखती हैं जब इस तरीके के ड्रग्स का हम लोग एक्सेसिव यूज़ करता है कोई बंदा, ठीक है। इसको भी आप नोट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम चलते हैं आगे, फिर हम चलते हैं आगे, है ना। इसके बाद है हमारे पास question number seven. Question number seven हमसे क्या कहता है, एक नजर डालेंगे तो क्वेश्चन नंबर सेवन हमसे कहता है बस इतना कि what is the pulse polio programme. यहां पर बात की जा रही है पल्स पोलियो प्रोग्राम की। अगर आपको याद होगा तो जब आप छोटे थे तो आपके घर में दो आंटियां आती थीं, कभी-कभी आपको वो दो बूंद पिलाती थी। अमिताभ बच्चन सर हमारे ऐड करते थे उस चीज का कि दो बूंद जिंदगी की उस पोलियो को हराने के लिए पूरा देश एक साथ जुड़ा था, उसके खिलाफ यह अभियान चलाया गया था जिसे हम लोग पल्स पोलियो प्रोग्राम के नाम से जानते हैं। हमारी सरकार ने इसे चलाया था। तो वही सवाल है हमारा कि what is pulse polio programme of government of India. फिर हमारा दूसरा सवाल इसी में है कि what is OPV, और फिर इसी में हमारा तीसरा सवाल है कि why is it that India is yet to eradicate polio. अब देखिए पल्स पोलियो प्रोग्राम क्या था, तो pulse polio programme is the pulse polio programme is the government of India initiative. Bharat government के द्वारा, भारत सरकार के द्वारा चलाया गया एक अभियान था जिसमें जिसमें पोलियो को पूरी तरीके से खत्म करना था। Started from pulse polio from India since 1995 में शुरू हुआ। इन दिस प्रोग्राम, इस प्रोग्राम में जितने भी बच्चे थे जो पाँच साल से नीचे के थे उनको क्या किया जाता था, पोलियो वायरस से लड़ने के लिए ये हमें ये <clears throat> उनके इम्यून सिस्टम को मजबूत कराने के लिए ये जो पोलियो ड्रॉप है उन्हें दिया जाता था। कह रहा है कि in this programme all children below the age of five years are immunized orally against the polio virus. The programme aim to eradicate polio from India. यहाँ पर पोलियो के वायरस को ही एक्चुअली डाला जाता था, एक मेमोरी बनती थी जिसके मदद से फिर पोलियो वायरस से लड़ने में मदद मिला। तो पोलियो से लड़ने के लिए ये <clears throat> किया गया था।
तो इस प्रोग्राम का एम बेसिकली यही था कि किसी भी तरीके से भारत से जो है वो पोलियो को एकदम ही बाहर कर दिया जाए, एक वायरल वायरल डिजीज है, इसको बाहर ही कर दिया जाए, खत्म कर देना है इस पूरे जगह से। तो लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि polio is also known as polio को, पोलियो जो है उसको हम पोलियो माइलिटस के नाम से भी जानते हैं। Is an infectious disease caused by polio virus के कारण ये होता है, which leads to muscles weakness and further inability to move. आपको मूव करने में, आपको चलने फिरने लायक नहीं छोड़ता है ये। ओपीवी का मतलब होता है ओरल पोलियो वैक्सीन। और बात करें ये पूरी तरीके से गायब नहीं हुआ है तो क्योंकि जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम्स जो चल रहे थे वो चलते गए, जिन्होंने लिया वो आज लिए, लेकिन पहले इसके पहले जब ये वैक्सीन्स नहीं था तो तब तब के लोग जो उनको जिनको पोलियो हो रखा है वो अभी तक हैं हमारे पास, हमारी सोसाइटी में। तो हम कह सकते हैं कि पूरी तरीके से ये गायब नहीं हुआ है, लेकिन हाँ ये हमारे सोसाइटी में गायब हो जाएगा, इट्स हंड्रेड परसेंट, ये हंड्रेड परसेंट है कि हमारे सोसाइटी से ये गायब हो जाएगा। ठीक है, इसको भी नोट कर सकते हो आप, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, फिर हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कह रहा है कि this vaccine is used to eradicate polio. In OPV a weakened polio virus is given. Weakened polio virus को आपके आप तक पहुंचाया जाता था, आपके माउथ में ओरली दिया जाता था। In consist of a mixture of live live attenuated polio virus strains, polio virus के स्ट्रेन को दिया जाता था, which are injected inside the body to initiate the immune response. वो गया आपके बॉडी में, आपके इम्यून रिस्पॉन्स ने उसको देखा, उसके खिलाफ एक्शन किया, उस मेमोरी बना उसके खिलाफ। तो one dose of OPV produces long lasting immunity, एक डोज से बहुत लंबा इम्यूनिटी मिलता है towards all three types of strains of polio virus. तो पोलियो वायरस के सारे स्ट्रेन से हमें लॉन्ग लास्टिंग इम्यूनिटी मिलता है। ठीक है, अब आ चुका है हमारे पास हमारा question number eight. Question number eight हमसे कहता है कुछ ऐसा कि what are recombinant DNA vaccine. तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए वैक्सीन क्या होता है, सवाल ये है। Give two example of such vaccine, ऐसे वैक्सीन के दो एग्जांपल्स देने हैं और उसके एडवांटेज के बारे में बात करना है। तो कह रहा है कि recombinant vaccine is a vaccine produce through the, अब देखना क्या लिखता है कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से जो वैक्सीन बनाया जाता है वो आता है रिकॉम्बिनेंट डीएनए वैक्सीन के अंदर। That involves the inserting the DNA encoding an antigen that stimulates the immune response into bacterial and mammalial cells. तो कहने का मतलब है कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का यूज किया गया। इसमें क्या है कि डीएनए जो है involves inserting the DNA encoding, DNA के डीएनए के इनकोडिंग को वहां पर लाया जाता है, मतलब कि जेनेटिक मटेरियल्स का यूज करके हम यहां पर वैक्सीन बनाते हैं। अगर इसके दो एग्जांपल्स की बात करें तो एक है हमारे पास बर्ड फ्लू वायरस वैक्सीन जो ह्यूमंस के लिए यूज करते हैं, और दूसरा है हमारे पास वेस्ट नील वायरस वैक्सीन जो कि हॉर्सेस के लिए यूज किया जाता है। ये रहे इसके दो एग्जाम्पल। पहला example blue bird flu virus है, बर्ड फ्लू वायरस वैक्सीन जो ह्यूमंस के लिए यूज किया जाता है ह्यूमंस के द्वारा, and West Nile virus vaccine जो कि हॉर्सेस के लिए यूज किया जाता है। ठीक है, इसको भी आप नोट कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और आगे हम डिस्कशन करते हैं दैट is की इसके एडवांटेजेस के बारे में। तो इसके एडवांटेज की अगर हम बात करें तो कहते हैं कि minimal minimum risk of infection है, इन्फेक्शन होने के बहुत कम चांसेस हैं। They initiate both cells mediated and humoral immune response. तो ये मेडिए सेल मेडिएटेड और ह्यूमन इम्यून इम्यून रिस्पॉन्स को ये इनिशिएट करवाता है। पैसा बहुत ज़्यादा नहीं लगता, कॉस्ट इफेक्टिवनेस है, लॉन्ग टर्म परसिस्टेंस है इसका। Human health and disease introduces student to various pathogens and their ability to spreading diseases. It's a vital for humans to take good care of their health, otherwise they may succumb the diseases which could make the weaker. A few examples of disease are cholera, malaria, gonorrhea, anthrax, etc. देखिए क्या यहाँ पर लास्ट में लिखता है कि यहाँ पर हो जाता है हमारे क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट। और इसी के साथ किया हमने अपने लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस को कंप्लीट। और साथ में आपके लिए यहाँ पर लिखता है कि हमने अपने इस सिलेबस में human health and disease नाम का ये चैप्टर देखा है। ये चैप्टर आपको बताता है कि क्या होते हैं हेल्थ, क्या होती है डिजीज़, क्या होते हैं पैथोजन, किस तरीके से पैथोजन की एंट्री से हमारा जो हेल्थ है वो डिस्टर्ब होता है, किस तरीके से हम डिजीज़ के चक्करों में पड़ते हैं, किस तरीके से डिजीज़ होने से हम बच सकते हैं, किस तरीके से हम डिजीज़ होने के बाद क्या करें, किस तरीके के ट्रीटमेंट में जाएं, सिम्टम्स का क्या कहना है, ड्रग्स के यूज़, एब्यूज़, इन सब के बारे में बताया गया। तो ये चैप्टर आपके सिलेबस में डालना बहुत ज़रूरी था, जस्ट because कि ये आपको अवेयर करता है इन सारी चीज़ों से। तो ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस, उम्मीद है कि आपको समझ में आए होंगे। और यहाँ पर कह रहा है कि the different types of diseases are, अलग अलग तरीके के डिजीज़ के बारे में भी लास्ट में बता रहा है कि कम्युनिकेबल, नॉन कम्युनिकेबल, एलर्जीज है, कैंसर है, एक्वायर्ड डिजीज, ऑर्गेनिक डिजीज, ये सारे हैं। तो उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आया तो आप वीडियो को फिर से देख सकते हैं। साथ साथ एक इन्फॉर्मेशन आपके लिए, that is about Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो देता है आपको CBSE English medium, CBSE Hindi medium, different state boards, NTSE olympiad, CUET, इस तरीके के कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए बिल्कुल ही फ्री ऑफ कॉस्ट वीडियोस। सारे वीडियोस को देखने के लिए आपको आना होगा हमारे यूट्यूब के चैनल पे, जहां आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। अगर आपको वीडियोस नहीं मिल रहे हैं, आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारे ऐप को, आप विजिट कर सकते हैं W W W dot magnet brains dot com को। यहाँ आना है आपको, अपने सब्जेक्ट को चुनना है, अपने क्लास को चुनना है, क्लास को चुनना है, सब्जेक्ट को चुनना है, आपको अपने जाना है चैप्टर पे, चैप्टर के बाद जाके आपको लेक्चर को चुनना है, लेक्चर को चुनना है, वीडियोस को एंजॉय करना है, नॉलेज को बढ़ाना है, एग्जामिनेशन में रॉक करना है, मार्क्स अच्छे अच्छे स्कोर करना है। तो इसी अच्छे बातों के साथ हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए Magnet Brains के साथ। तब तक के लिए tata, thank you, bye bye.